ये कहानी है पति पत्नी और वो की। जी हाँ, जो अभी तक होता आया है, पति पत्नी और वो वो यानी उसका प्रेमी। और हुआ यह कि इस बार प्रेमी को पति ने मार डाला। जी हाँ, ये कहानी है एक ऐसे प्रेम प्रसंग की जिसमें पति के हाथों प्रेमी को मरना पड़ा। आइए देखते हैं कुल मिलाकर ये पूरा माजरा क्या है। शेखर नामक व्यक्ति से जुड़ा हुआ ये किस्सा है जो गीता नाम की युवती का तीसरा पति था। जी हाँ, वह पहले दो शादियाँ कर चुकी थी और उसके दो पतियों से पहले से ही उसे तीन बच्चे थे। इसके बावजूद उसने उससे शादी कर ली। शेखर बाणगंगा की एक फैक्ट्री में नाइट शिफ्ट करता था और इसी का फ़ायदा उठाती थी गीता। जब पति नाइट शिफ्ट करने के लिए जाता तो फिर वह अपने एक और प्रेमी गोविंद नगर निवासी राकेश को अपने घर बुला लेती थी और फिर उनकी रंगरेलियाँ शुरू हो जाती। कुल मिलाकर शेखर जब भी काम पर चला जाता तो गीता को राकेश की याद आती, वो राकेश को बुलाती और इसके बाद वहाँ पर रंगरेलियाँ शुरू होती। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ जब शेखर किसी वजह से देर रात को घर आ गया और देर रात भी नहीं, रात साढ़े तीन बजे वो घर लौटा। उसकी पत्नी को तो यही मालूम था कि यह सुबह आएगा क्योंकि नाइट शिफ्ट में काम करता है, लेकिन किसी काम से साढ़े तीन बजे रात को वह घर लौट आया। जब वो घर लौटा तो उसने अपनी पत्नी और यानी गीता और राकेश को एक दूसरे की बाहों में देखा। इसके बाद पूरा माजरा उसके समझ में आ गया। वह बड़े धैर्य से उसने दोनों को उठाया, दोनों को बाहर लेकर गया और दोनों को उसने आधे घंटे तक समझाया। इसके बाद उसकी पत्नी भी अंदर चली गई, लेकिन इसी बीच शेखर को न जाने क्या सूझा, वह अंदर गया और चाकू लेकर आ गया और उसने अपनी पत्नी के प्रेमी राकेश पर चाकुओं से वार शुरू कर दी। तीन चार बार में तो राकेश का खात्मा हो चुका था और फिर इसने अपनी बेवफा पत्नी को भी मारने की कोशिश की, लेकिन वह किसी तरह बच गई, वह भागी, चिल्लाई और उसने पड़ोसियों इकट्ठा कर लिया। पड़ोसियों ने भी शेखर को पकड़ा। इसी बीच उन्होंने देखा कि यहाँ तो राकेश की लाश पड़ी हुई है। वे यह देखकर चौंक गए। कुल मिलाकर इसके बाद पुलिस को खबर की गई। पुलिस आई तो सारा माजरा सामने आया। घायल पत्नी गीता का जो बयान सामने आया है उसका यह कहना है कि शराब अहाते पर काम करने वाला राकेश से उसके छह महीने से प्रेम संबंध थे और दोनों अच्छे दोस्त भी थे और उसका रोज घर पर आना जाना भी था और यह बात उसके पति को पता भी थी, लेकिन संबंधों के बारे में उसे ज्यादा जानकारी नहीं थी। गुरुवार को हुआ यह कि वह जल्दी आ गया और हमें देखकर गुस्सा हो गया। उसने राकेश की हत्या कर दी और मुझे भी उसने मारने की कोशिश की। इस प्रेम प्रसंग से जुड़ी दो तीन बातें और भी सामने आई है। यह बताया जा रहा है कि राकेश अभी तक एक लाख रुपए की बचत यानी सेविंग और उसकी माँ के सोने के जेवर अपनी प्रेमिका गीता के लिए खर्च कर चुका था। उसने नौकरी भी छोड़ दी थी और इसी बीच उसके घर वाले उसके लिए लड़की भी देख रहे थे। लेकिन इस अवैध प्रेम संबंध ने अंततः उसकी जान ले ली।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.